एडवांस परीक्षा से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता दें कि JEE एडवांस की परीक्षा आज से शुरू हो गई है। एक दशमलव साठ लाख अभ्यर्थी जो है परीक्षा में शामिल होंगे। I I T Delhi I I T Delhi करवा रहा है परीक्षा का आयोजन, तो वहीं तेईस I I T की ग्यारह हजार से ज्यादा सीटों के लिए होगी यह परीक्षा। एग्जाम सिटी की संख्या एक सौ चौसठ से बढ़ाकर दो सौ बाईस कर दी गई है। तो वहीं अभ्यर्थियों को बड़े बटन वाले कपड़े ना पहनने की सलाह दी गई। इसी के साथ चेन, अंगूठी, ब्रेसलेट और ईयररिंग्स और पेंडेंट पहनकर आने पर रोक लगाई गई है। परीक्षा केंद्र पर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस, गैजेट भी लाने पर पूरी तरीके से रोक होगी। तो वहीं सुबह नौ बजे से परीक्षा शुरू होगी। अभ्यर्थियों को दो घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर बुलाया गया है। बड़ी खबर आपको बता दें कि JEE एडवांस की परीक्षा आज होगी। तो वहीं निकिता सरीन हमारी सहयोगी हमारे साथ जुड़ी हैं इस खबर पर अधिक जानकारी से सीधे उनका रुख करेंगे। निकिता, आपसे जानना चाहेंगे जिस तरीके से JEE एडवांस की परीक्षा आज हो रही है, तो ऐसे में क्या कुछ तैयारियां जो हैं वो सेंटर्स पे की गई हैं?
जी, सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहूंगी कि राजधानी में JEE एडवांस परीक्षा चौबीस केंद्रों पर हो रही है और इसमें चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन जितने भी आ, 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 लोग हैं वो इस परीक्षा में बैठेंगे। और ये परीक्षा सबसे पहले बता दूं आपको दो पालियों में होगी। पहली पाली नौ से दोपहर बारह बजे तक चलेगी और दूसरी ढाई बजे से साढ़े पांच बजे तक होगी। और अगर हम बात करें तो तमाम चीजों का यहाँ पर ध्यान रखा गया है। इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का लाना बिल्कुल मना कर दिया गया है। बाकी जो कोरोना के चलते तमाम चीजें हैं, गाइडलाइंस हैं, उसका फॉलो करने के लिए कहा गया है। और परीक्षा का जो परिणाम है, अगर हम रिजल्ट की बात करें तो वो पांच अक्टूबर को घोषित किया जाएगा।
जी
तो जितने भी सफल अभ्यर्थी हैं जो देश भर में I I T संस्थानों में ग्यारह हजार सीटों पर हैं, वो छह नवंबर से नौ नवंबर के बीच में उनका जो सीटों का आवंटित है वो होना शुरू हो जाएगा। और तमाम ईयररिंग्स और बड़े, जैसे आपने भी बताया, तो बड़े बटन्स वाले कपड़े और घड़ियां पहनने के लिए साफ मना किया गया है। तो नौ बजे से जो बारह बजे का जो एग्जाम है उसमें जो है जितने भी विद्यार्थी आएंगे वो ज्यादा जानकारी दे पाएंगे। वैसे सोशल डिस्टेंसिंग और तमाम चीजों का ध्यान यहाँ पर सेंटर्स पे रखा गया है, जो चौबीस केंद्रों पर यहाँ पर एडवांस परीक्षा होने जा रही है।
जी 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 निकिता, वहीं जिस तरीके से पहले पेपर होते थे और अब जो पेपर कोरोना काल में हो रहे हैं, इसमें और पहले के पेपर में कितना फर्क जो है वो जो अभ्यर्थी हैं उनको देखने को मिलेगा?
बहुत ज्यादा फर्क देखने को मिलेगा।
जी
सबसे पहला तो एक कॉन्फिडेंस लेवल होता था पहले विद्यार्थियों में, आराम से आते थे, डिस्कशन करते थे, बैठ के गुट बना करके पढ़ते थे।
जी
अब अगर हम आपको बताएं तो एकदम दूर दूर से वो खड़े होते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करते हैं और अगर कुछ डिस्कशन भी करना होता है तो फोन पर कर देते हैं। और एक डर भी है उनके मन में। अगर हम इस बार कोरोना काल की जितनी भी परीक्षाएं देखा जाए, सबसे साथ उनके अभिभावक में भी डर है। वो ये चाहते हैं कि भाई परीक्षा भले ही टल जाए लेकिन बच्चों की सुरक्षा रहे। तो ऐसे में अब क्योंकि न्यू नॉर्मल के साथ हमें जिंदगी जीनी है, धीरे धीरे केसेस भी घट रहे हैं, तो चीजें बिल्कुल रफ्तार पकड़ेंगी। लेकिन हाँ, अभी डर जरूर है उनके चेहरों पे कहीं ना कहीं।
जी जी निकिता, बिल्कुल ठीक है आपने, डर जो है वो साफ तौर पर जो स्टूडेंट्स उनके चेहरे पर देखने को मिल रहा है। तो वहीं आपसे जानना चाहेंगे जो बैठने की व्यवस्था है उसमें क्या कुछ बदलाव किया गया है, क्योंकि पहले जो डेस्क होते थे वो एक के पीछे एक होते थे या आसपास जो स्टूडेंट वो बैठते थे, लेकिन अब कोरोना काल में क्या कुछ बदलाव सिटिंग अरेंजमेंट में किया गया है?
देखिए, सिटिंग अरेंजमेंट के साथ साथ बदलाव तो सबसे पहले रूम्स में भी किया गया है, क्योंकि आज का जो एग्जाम है वो सब डिवीजन है दो पालियों में।
जी
तो पालियों में अंतर इसलिए रखा है क्योंकि जब एक पाली जो कि बारह बजे खत्म होगी उसके बाद पूरा रूम को सैनिटाइज किया जाएगा। दो गज की दूरी भी रखी गई है ताकि अब पहले तो जैसे अगल बगल बैठ सकते थे जितने भी छात्र होते थे, लेकिन अब दो गज की दूरी पे सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करते हुए बैठा है। इस वक्त इस बार ये भी खास है कि रूम्स भी ज्यादा है, क्योंकि पहले रूम्स में पचास साठ बच्चे इकट्ठे बैठ जाते थे, लेकिन अब क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग का साफ ध्यान रखा जा रहा है, उनसे खुद बोला जा रहा है कि अपनी वाटर बॉटल और सैनिटाइजेशन की बॉटल खुद लेकर के आए एक ट्रांसपेरेंट बॉटल में। तो दो गज की दूरी पे रूम्स में अब बीस से ज्यादा बच्चों को नहीं बैठाया जा रहा है किसी भी एग्जाम्स में।
जी जी निकिता, तमाम जो गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो करते हुए जो पेपर हैं वो आज होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया निकिता आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारियों को हम तक पहुंचाने के लिए।